Hello friends, welcome to my channel G4Tec. अभी तक आप मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। एल जी एल जी का एसी का रिमोट है, L G inverter dual compressor AC. इसका पूरा फंक्शन साथ में बताएँगे। सबसे पहले का ये बटन फैन का है। हाँ, उससे पहले मैं बता दिया, ये ऑफ ऑन स्विच है। उसके बाद फैन का स्विच, ये सिर्फ ये एम्बलम देखना, ये साइड में ये फैन का ओनली फैन चलेगा और कुछ नहीं चलेगा। उसके बाद एनर्जी सेविंग मोड, देखिए एनर्जी एनर्जी सेविंग मोड मतलब आप एक बार 22 डिग्री में एनर्जी सेविंग मोड एक्टिवेट किया है तो ऑटोमेटिकली एसी पूरा फंक्शंस के साथ इलेक्ट्रिसिटी बहुत कम करने के कम करेगा। एक ऑटोमेटिक सेटिंग इसमें दिया है तो आपको बिजली का यूज़ बहुत कम होगा। एक बार 22 डिग्री में आने के बाद रूम में एसी अपने आप बहुत कम जिस ये, ये इलेक्ट्रिक यूज़ करते हैं, आपको उस इसमें फ़ायदा उठा सकते हैं। ये हो गया, अभी मैं बंद किया। फिर मानसून, मानसून मतलब ऐसा वाटर ड्रॉप का एक पिक्चर आएँगे। मानसून मतलब अगर अपना रूम में पसीना ज़्यादा है तो या ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है तो उसको कम करने के लिए ये मोड ऑन ऑन करके डाल सकता है, एक एक घंटा या दो घंटे मैक्सिमम। तो एसी मशीन एक डीह्यूमिडिफायर मशीन जैसा काम करेगा। जितना पानी है या सॉरी जितना ह्यूमिडिटी रूम का अंदर है तो पूरा ह्यूमिडिटी को ये बाहर फेंक देगा। ये मानसून है, ये बारिश का समय में ये आप ये आपका काम में आ जाएगा। उसके बाद ये टेम्परेचर अप डाउन करने के लिए आपको ये यूज़ कर सकता है। आप 23, 24, नॉर्मली आप 24 में ठीक है, एसी का सेल्सियस 24 ठीक है सबके लिए। दूसरा है मोड। मोड मतलब फर्स्ट वन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मोड है। ये देखिए ऊपर स्विच, मेरा ऑलरेडी एक इसके बारे में पूरा आ, बता चुका है, एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया है, वो आप देख सकता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। उसके बाद नेक्स्ट मोड कूल मोड। ये ये सिंबल दिखा रहे हैं, ये बर्फ का बर्फ का है, ये इसमें कूलिंग होते हैं, normal normal mode, cooling mode. देखिए इसमें टेम्परेचर आपको अप डाउन कर सकता है।
अभी H H C cool mode, ये आपको एकदम अभी 24 में डिग्री में आप बंद करके बाहर चला गया, फिर आप वापस आके एक रूम बहुत गर्मी होगा, उसके बाद ये बटन दबाने के बाद एक बार दबा दो हाई कूल, हाँ देखिए एच सी ये इसमें भी दिखाई देगा आप, और आपका एसी में भी, एसी का राइट साइड में एक छोटा सा डिस्प्ले है डाउन, वो डिस्प्ले में भी एच सी दिखाएगा। ये इसका सिंबल, ये क्या होता है आपका ऊपर डायरेक्टली आपको पॉइंट करके डायरेक्टली हवा फेंक देगा 18 डिग्री सेल्सियस में। अभी इसमें इसका ऑलरेडी मशीन में सेट किया हुआ है 18 डिग्री, अभी मैं दिखा देता हूँ, कहीं पे दबाने से 18 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। और इसको बंद करने की, इसको आ, आ, आधा घंटे तक ये चलेगा, उसके बाद ये नॉर्मली कूल मोड में जाएगा। और फैन स्पीड, फैन स्पीड आपको फैन स्पीड कंट्रोल सकता है। देखिए साइड में जा रहे हैं, ऊपर नीचे आ रहे हैं ना, ये फैन का स्पीड है, आपको कहीं पे भी सेट कर सकता है, लो मीडियम एंड हाई, कहीं पे भी आपको रख सकता है। यही है, ये आपका ऊपर आप करके देख देख लीजिए आपका एसी का। उसके बाद फैन में बता दिया है स्विंग, ये स्विंग बोर्ड, ये कुछ ज़्यादा काम का नहीं है स्विंग बोर्ड। एसी का, स्प्लिट एसी के अंदर में स्विंग पैनल्स होते हैं, ऐसा मूवमेंट होने का, वो उसी का है। हमको मेनली इसी से काम होते हैं। ये स्विंग बटन, ये स्विंग बटन होने से इसका मूवमेंट हमको कंट्रोल कर सकता है। देखिए अभी दोनों स्विच एक्टिवेटेड है स्विंग मोड का, ये स्विंग मोड दोनों ऑटोमेटिकली चलेगा। उसके बाद रूम टेम्परेचर, ये एक बेहतरीन ऑप्शन दिया है। आपका रूम में एसी ऑफ हो या ऑन है या बंद है, आपका रूम में कितना टेम्परेचर है आपको इसमें दबाने के बाद पता चलेगा। ये देखिए अभी मेरा रूम का टेम्परेचर है 26 डिग्री सेल्सियस, सिर्फ ये रूम का टेम्परेचर है। और स्लीप मोड, स्लीप मोड देखा एक घंटा आ गया, एक घंटा, ये एक घंटे के बाद एसी, सॉरी एक घंटा नहीं है, एसी स्लीप मोड में डालने के बाद आप जब सो जाते हैं ना, सो जाते हैं तो 18 डिग्री सेल्सियस में डाला है, ऑटोमेटिकली ये 18, 19, 20 मतलब टेम्परेचर कम करके कम करके आएगा। फिर आपको आ, अच्छा नींद देगा, प्लस ये इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग कम करके देगा एसी ने।
इसका ज़्यादा फंक्शंस मैं मेरा दूसरा वीडियो में मैं अपलोड करूँगा। और timer on off button, timer off off on off button का ये फ़ायदा है, आप एसी को अगर आप आठ बजे रूम रूम पे आया, आठ बजे आप सो गया, दो घंटे एसी ऑन करके रखने से आठ बजे ना नौ बजे दस बजे हो गया, दस बजे के बाद अपने आप एसी आप, आपका एसी बंद हो जाएंगे। ये टाइमर ऑफ ऑन का स्विच है, टाइमर ऑफ ऑन। ये ऑफ मतलब ऑन मतलब दो घंटे के बाद ऑन होगा, ऑफ मतलब दो घंटे के बाद एसी बंद होगा। ये बट एसी आपको स्टैंड बाई में रखना है। स्टैंड बाई मतलब स्विच ऑन करके आ, इसमें ऑफ ऑफ ऑन करके रखना है, तब होता है ऑफ ऑन। और इसमें आपको एडजस्ट कर, ऐसे ही एडजस्ट करते हैं, ऑन करके आ गया, ये ना नीचे आ गया ना, ये टाइम है, ये नीचे दो बटन है, इसमें आपको ये एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए कुछ कितना भी आपको टाइम लगाना है उसी के हिसाब से आपको ये एडजस्ट होगा। ठीक है, आपको ऑफ करके इसमें सेट कर लो। आ, वो सेट करने से वो जितना मैं आप सेट किया उस, उसके उतना टाइम के बाद ये बंद हो जाएंगे। हो गया अभी मेरा वीडियो। अगर आपको और कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। Okay friends, thank you.